साल के शुरुआती सोमवार आप अपनी हथेली पर शिव भगवान के दर्शन कर सकते हैं। यूं तो शिव भगवान हमारे दिल में भी बसे हुए हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं भगवान शिव आपकी हथेली पर भी मौजूद हैं? अगर आपको आज से पहले ये बात नहीं पता थी तो आज पता चल जाएगी। अपनी हथेली देखते रहिए, मैं आपको समझाती रहूंगी। शिव जी के तीन संकेत दिखाने जा रही हूँ। अपनी हथेली पर बोर्ड से जो मैं बनाने जा रही हूँ उसके साथ मैच कीजिए। जैसे सभी जानते हैं भगवान शिव को उनका त्रिशूल बहुत प्रिय है। त्रिशूल को लेकर समुद्र शास्त्र में ढेर सारी बातें कही गई है। कहा जाता है जिस व्यक्ति की हाथ की रेखाएं मिलकर त्रिशूल का चिन्ह बनाती हैं, उस रेखा के कई, उसके जो रिजल्ट है वो कई गुना बढ़ जाते हैं। समुद्र शास्त्र के मुताबिक अगर त्रिशूल का चिन्ह भाग्य रेखा पर बने तो ऐसा व्यक्ति बहुत भाग्यशाली होता है। ऐसा क्या होता है, ये ऐसे चिन्ह बनता है और फिर ये लाइन ऐसे हो जाती है। अगर ये ऐसे तीन लाइन वाला त्रिशूल बनता है इस तरह से आपकी मिडिल फिंगर के नीचे, तो ये बहुत भाग्यशाली होता है। देखिए हार्ट लाइन जो है वो ये वाली होती है, हार्ट लाइन। अगर हार्ट लाइन गुरु पर्वत के पास त्रिशूल का चिन्ह बन जाता है, सपोज ये ऐसे हो जाता है, त्रिशूल का चिन्ह यहाँ बन जाता है, तो सामाजिक प्रतिष्ठा को प्राप्त करने वाला ऐसा इंसान होता है, बहुत गुणवान होता है। यह व्यक्ति भाग्यशाली होने के साथ साथ धनवान भी बनता है। अगर किसी व्यक्ति के सूर्य पर्वत पर त्रिशूल का निशान बन जाए, ये सूर्य रेखा है, ठीक रिंग फिंगर के नीचे यहाँ पर त्रिशूल का निशान बन जाए, तो ऐसे व्यक्ति सरकारी क्षेत्र में नौकरी प्राप्त करने वाले होते हैं। इन्हें हर कहीं लाभ, ऊंचा पद, प्रतिष्ठा प्राप्त होने के योग बने रहते हैं। लेकिन ध्यान रहे, त्रिशूल के साथ अन्य रेखाएं निकल रही हों तो इसका परिणाम वास्तविक परिणाम से ठीक उल्टा हो जाएगा। जैसे अगर ये त्रिशूल के साथ और ऐसी रेखाएं निकल रही हों तो ये बेकार हो जाएगा, फिर ये वैसी लाइंस नहीं रहेंगी।